अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपका आज का दिन माशाल्लाह बहुत अच्छा गुजरा होगा। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को लेके चलूँगी अपने साथ डीप क्लीनिंग करने के लिए, क्योंकि ईद आ रही है। सो मैंने सोचा चलो किचन की थोड़ी डीप क्लीनिंग कर लेते हैं। फ़िलहाल किचन में बहुत ज़्यादा गंद मचा हुआ है क्योंकि मैंने सुबह के अभी फ़िलहाल सफाई नहीं की। मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ ही करूँगी ताकि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ कि मैं कैसे करती हूँ। सो सबसे पहले हम करेंगे एयर फ्रायर को क्लीन, क्योंकि एयर फ्रायर जो है ना उसको हम यूज़ कर लेते हैं, लेकिन इसको क्लीन करना जो है ना वो अक्सर हमें याद भूल जाता है। सो सबसे पहले यहीं से स्टार्टिंग करेंगे।
सो, सबसे पहले मैंने इसे निकाल लेना है और ज़रा इसके अंदर से हालत देखें, देखने को काफ़ी ज़्यादा जो है ना गंदा लग रहा है, तो इसको अभी चमका लेते हैं। इसको चमकाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। यहाँ मैंने इसको सिंक में रख दिया है और यहाँ मैं लूँगी अपना मैजिक वाला सोप जो कि है पावर डान। उसको मैंने अच्छी तरह जो है ना वो स्प्रे कर लेना है। आप चाहें तो इसमें रेगुलर जो है सोप वो भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आपने जो है ना स्प्रे करने के बाद about an inch of water जो है ना वो आपने अपनी बास्केट में डाल लेना है और फिर आपने जो है ना इसको वापस रख देना। मैं जो यहाँ वाटर यूज़ कर रही हूँ ना, मैंने हार्ड वाटर यूज़ किया था। आप चाहें तो रेगुलर वाटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हार्ड वाटर से वो जल्दी बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर आपको इतना ज़्यादा जो है ना वो टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ मैं इसको जो है ना वापस रख दूँगी। तो यहाँ मैंने जो इसका टेम्परेचर है ना वो मैंने 200 पे रखा था और इसे एयर फ्राई होने के लिए मैंने छोड़ दिया था तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। तो अब मैं करूँगी अपनी cabinets ऑर्गेनाइज। ज़रा फ़िलहाल इसकी हालत देखें, देखने को काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसकी हालत ख़राब हो चुकी है। सो इसको अब हम चमका लेते हैं। चमकाना मीन कि उसको बस अच्छी तरह चीज़ों को जो है ना ऑर्गेनाइज़ कर लेना है। आपने जितनी भी चीज़ें पड़ी हैं यहाँ इसकी डेट आपने चेक कर लेनी है कि मेक श्योर कोई भी एक्सपायर्ड चीज़ें हैं ना वो इसमें ना हों। सो यहाँ सबसे पहले जो है ना मैं चीज़ें रखती हूँ नीचे वाली कैबिनेट पे जो मैं रोज़ यूज़ करती हूँ, और फिर दूसरी शेल्फ़ पे वो चीज़ें रखती हूँ जो मैं उसे कम करती हूँ, और जो ऊपर वाली सबसे जगह है ना वहाँ मैं रखती हूँ जो मैं रिफ़िल चीज़ें करने के लिए रखती हूँ, जैसे कि मेरा ज़ीरा हो गया, अजवाइन होगी, ये वो। अब मैं अपना ऑर्गेनाइज़ करूँगी स्पाइस वाला बॉक्स, और यहाँ ये जो है ना मैं इसको एवरी डे यूज़ करती हूँ। सो मैंने अपने सारे जो स्पाइसेस हैं ना इसमें रखे हुए हैं। तो यहाँ इसमें डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन है। तो यहाँ ज़रा देखें, इसमें गरम मसाला है, ज़ीरा रखा है मैंने, ब्लैक पेपर, लाल मिर्च, नमक, अजवाइन और हल्दी। सो मैंने अब सब चीज़ों को जो है ना इसमें से निकाल लेना है और नीचे से ज़रा इसकी हालत देखें कितनी ख़राब हुई हुई है। सो यहाँ जितना भी ये मसाला या स्पाइसेस वगैरह नीचे गिरे हुए हैं ना, इसको मैंने अच्छी तरह जो है ना पहले सबसे पहले क्लीन कर लेना है। आप चाहें तो इसको यहाँ वॉश भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको वॉश नहीं करूँगी, मैं इसको सिर्फ जो है ना वाइप कर लूँगी। मैंने एक ले लिया है पेपर टॉवल, तो उसकी मदद से जो है ना मैं सारी जितनी भी स्पाइसेस इसमें गिरी हुई हैं ना वो सारी एक जगह इकट्ठी कर लूँगी और फिर इसको निकाल लूँगी। और जैसे कि मैंने कहा कि मैं इसमें जो है ना जितनी भी स्पाइसेस हैं वो मैं एवरी डे यूज़ करती हूँ, सो वो थोड़ी बहुत जो है ना ऊपर नीचे गिरी जाती हैं। सो मैं आप लोगों के साथ एक जो है ना टिप शेयर करती हूँ कि मैं इसको कैसे क्लीन रखती हूँ। यहाँ मैंने एक जगह सारी जो स्पाइसेस हैं उसको इकट्ठे कर लिया, ये सारा साफ़ सुथरा हो गया, देखें कितना चमक रहा है।
सो अगर जैसे मैंने कहा कि आप वॉश करके तो उसको धूप में बाहर रख दे तो बहुत अच्छा जो है ना ये अच्छी तरह ड्राई हो जाएगा। यहाँ मैंने एक पेपर टॉवल ले लिया है। आपने इस तरह ना इसको अच्छी तरह बिछा लेना है और इसके जो कोनर है ना उनको अच्छी तरह बिठा देना है ताकि ये जो कोनर है ना जब आप इसको बंद करें तो वो बाहर ना निकले हुए हों। तो फिर मैंने इसको फ्लिप कर दिया था अच्छी तरह और ये यहाँ मैं इसमें पेपर डालने के बाद जो सारे स्पाइसेस है ना इसमें वापस रख दूँगी।
और देखें।
मैंने सारे जो स्पाइसेस है ना अब मैं रिफ़िल भी कर लूँगी। यहाँ मेरी मिर्चें थोड़ी कम है तो इसमें मैं लाल मिर्चें ऐड कर लूँगी। पहले मैं मोस्टली जो है ना घर की मिर्चें मैं यूज़ करती थी, लेकिन वो जो है ना अब मेरी ख़त्म हो गई हैं तो मैं अब जो है ना फ़िलहाल वो स्टोर की यूज़ कर रही हूँ। सो ये वाली जो मिर्चें हैं ना ये काफ़ी ज़्यादा स्पाइसी हैं तो इतनी ज़्यादा यूज़ नहीं होती, तो इसीलिए जो है ना मैं इसे मंथ में एक बार मुझे रिफ़िल करनी पड़ती है। और यहाँ मेरी हल्दी भी ख़त्म हो चुकी है, सो यहाँ मैं हल्दी भी जो है ना उसको भी रिफ़िल कर लूँगी। ये जितनी भी इसमें स्पाइसेस है ना ये आप रोज़ यूज़ करते हैं तो इसीलिए आपको जो है ना इसके रिफ़िल करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे ब्लैक मिर्चें मैं बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करती और ना मैं इतनी अजवाइन वगैरह यूज़ करती हूँ, सो वो मुझे जो है ना वो कम रिफ़िल करनी पड़ती हैं, कभार बस रिफ़िल करनी पड़ती हैं।
तो वो तो मुझे बिल्कुल जो है ना कभी
यहाँ मैंने हल्दी भी अपनी रिफ़िल कर ली थी, ब्लैक आई मीन लाल मिर्चें भी कर ली और ये देखें ब्लैक मिर्चें वो भी डालने वाली हो गई हैं, सो इसको भी रिफ़िल कर लूँगी। ज़ीरा मैंने जो है ना वो मैंने आलमोस्ट वीक पहले किया था तो वो मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। यहाँ मैंने ब्लैक मिर्चें भी कर ली हैं और साथ हम रखेंगे गरम मसाला जो मैं सेंटर में रखती हूँ। सो जो गरम मसाला है ना वो हमेशा मैं अपना रखती हूँ फ्रिज में। मैं हमेशा जो है ना घर का बना हुआ गरम मसाला वो पसंद करती हूँ, लेकिन जो थोड़ा सा गरम मसाला है ना वो मैं यहाँ डाल के रख लेती हूँ कि कभी अगर ज़रूरत लगे तो मैं जल्दी से निकालूँ और यूज़ कर लूँ। लेकिन मोस्टली जो मेरा गरम मसाला होता है ना वो मैं उसको फ्रिज में रखती हूँ, क्योंकि उससे जो है ना आपके फ्रेश गरम मसाले की जो खुशबू है ना वो कभी भी ख़त्म नहीं होती। यहाँ मैंने इसका लिड भी अच्छी तरह क्लीन कर लिया था और ये देखें ये हो चुका है रेडी।
और इसका जो
पेपर है ना मैं एवरी टू वीक्स के बाद जो है ना वो चेंज कर देती हूँ। यहाँ इसको तकरीबन जो है ना पाँच मिनट हो गए हैं चलते हुए। अभी ये बॉयल होना बिल्कुल जो है ना स्टार्ट नहीं हुआ। पानी जो है ना वो हल्का सा अपना कलर चेंज कर रहा है, मीनिंग कि इसका जो है ना आ, सारा ग्रीसीपन जो है ना वो ख़त्म हो रहा है। सो मैं इसको जो है ना और दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। तो और यहाँ हो चुके हैं दस मिनट और पानी जो है ना वो अच्छी तरह बॉईल हो चुका है। तो यहाँ जो है ना मैं इसको अब अच्छी तरह जो है मैंने इसको स्क्रब कर लेना है। मैं यहाँ लूँगी एक टूथब्रश। सबसे पहले तो मैं ये चीज़ें रिमूव करूँ ना ताकि ये बर्न ना हो जाएँ। तो यहाँ मैंने इसको सिंक में रख लिया था और यहाँ मैंने जैसे कहा मैं एक टूथब्रश लूँगी। आप चाहें तो अगर किसी भी किस्म का कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हैं, आप इवन जो है बैम्बू वाला स्क्रबर जो होता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। सो मैं यहाँ टूथब्रश की मदद से इसको जो है ना अच्छी तरह स्क्रब कर लूँगी। अभी जैसे मैं कर रही हूँ ना क्योंकि गर्म है तो बहुत जल्दी और आसानी से ये उतर जाएगा। अगर आप इसको ठंडा करके उतारेंगे ना तो फिर जो ना हो सकता है आपको थोड़ा टाइम लग जाए। अगर गरम गरम ही कर लेंगे तो फिर बहुत अच्छे तरीके से ये आसानी से उतर जाएगा।
तो अगर आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी कि मैं कैसे इसे क्लीन करती हूँ तो वो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। मैं उसका जो लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डाल दूँगी। और यहाँ ये अच्छी तरह जो है ना क्लीन हो चुका है। तो ज़रा अब इसकी हालत देखें और पहले इसकी हालत क्या थी वो तो आप लोगों को याद ही होगी ना। तो यहाँ जो है ना बस अच्छी तरह मैंने इसको चमका लिया है तो मैंने इसको वापस अब रख दिया। अब बाहर से अच्छी तरह जो है ना इसको क्लीन कर लूँगी और अब हम चलते हैं माइक्रोवेव की तरफ। माइक्रोवेव जो है ना वो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, लेकिन फिर भी मैं उसको जो है ना अंदर से ज़रूर साफ़ करती हूँ। यहाँ मैंने एक बोल में मैंने गर्म पानी डाल लिया है और साथ ही मैंने जो है ना इसमें डांस सोप ऐड कर दिया है।
और साथ
मैं इसको माइक्रोवेव करूँगी तकरीबन तीन मिनट के लिए। अगर आपका ज़्यादा गंदा है तो आप पाँच से सात मिनट के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन अगर उससे भी ज़्यादा गंदा है तो आप इसमें जो है ना थोड़ा सा विनेगर ऐड कर लें, तकरीबन एक टेबल स्पून। उससे जो है ना आपके जितने भी अंदर ज़रे वगैरह लगे होंगे, चिपके होंगे ना, वो अच्छी तरह जो है ना वो लूज से हो जाएंगे। सो आपने जो है ना फ्यू ड्रॉप्स, जैसे मैंने कहा कि मैंने इसमें जो है ना सोप के डाले हैं और साथ ही मैंने सिर्फ वाटर लिया है। और अब ये अच्छी तरह जो है ना वो बॉयल हो चुका है। और ये जो इसकी प्लेट है ना वो मैं एवरी डे जो है ना वो अच्छी तरह क्लीन करती हूँ। इवन दो मैं इसको बहुत कम यूज़ करती हूँ, लेकिन अंदर से आपका माइक्रोवेव जो है ना क्लीन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इसका जो मैंने इसका रैक भी मूव कर लिया है, मैंने इसकी प्लेट भी मूव कर लिया है और अच्छी तरह जो है ना वो मैंने इसको अंदर से क्लीन कर लेना है, क्योंकि अगर आप जैसे मैंने कहा गरम गरम ही किसी चीज़ को वाइप करते हैं ना तो वो बहुत अच्छे तरीके से आसानी से हो जाता है।
तो अगर
अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप जो है ना यही कपड़ा लेके या आप वॉश क्लाथ यूज़ कर रहे हैं या पेपर टॉवल यूज़ कर रहे हैं ना, तो उसको डिप करके अपने पानी में जो मिक्सचर आपने अंदर रखा था वाटर एंड सोप का, तो वो जो है ना उससे आप अच्छी तरह अपना इंटीरियर जो है माइक्रोवेव का वो अच्छी तरह क्लीन कर लें, इसकी प्लेट क्लीन कर लें। अगर आप नहीं वॉश करना चाहते तो ये अच्छी तरह जो है ना मेरा तो क्लीन हो चुका है।
अब
इसी तरह मैंने इसको बाहर से भी जो है ना अच्छी तरह वाइप कर लेना है। मैंने जो यहाँ जो है ना माइक्रोवेव के ऊपर दो शीट मैंने बिछाई हुई हैं। मैंने ये जो शीट है ना ये आपको बड़ी आसानी से वालमार्ट, टारगेट, किसी भी स्टोर से ना ये आपको इजीली मिल जाएंगी। तो यहाँ आप जो है ना वो प्री कट भी ले सकते हैं, आप ख़ुद भी अपनी जो मेजरमेंट के हिसाब से ना तब भी घर ला के इसको काट सकते हैं। यहाँ मैंने ऑल पर्पस जो स्प्रे है वो मैंने यूज़ की है। इसको अच्छी तरह स्प्रे करने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह जो है ना अब वाइप कर लेना है। और ये देखें ये माशाल्लाह ऑलरेडी जो है ना वो चमक रहा है। जैसे कि मैंने कहा मैं माइक्रोवेव जो है ना वो बहुत कम यूज़ करती हूँ, लेकिन मैं ऊपर से अंदर से इसको ना हमेशा क्लीन करके रखती हूँ ताकि इसमें से जो है ना कोई भी स्मेल ना आए, क्योंकि अगर थोड़े बहुत जो फूड के ज़रे रह जाए ना तो आपके माइक्रोवेव से बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल आती है। और ये जो मैंने रखा हुआ है ना ऊपर टी सेट, ये है इनाया आपी जान का, उसके डैडी जान ने इसको लेके दिया था। अब तो मैंने कहा वो तो बहुत छोटी है, अभी प्ले नहीं कर पाएगी, तो मैंने ये ना डिकोर के लिए मैंने इसके माइक्रोवेव के ऊपर रख दिया। ये पिंक कलर का इतना प्यारा लग रहा है ना। तो ये दोनों चीज़ें जो है ना वो क्लीन अच्छी तरह हो चुकी हैं। और अब हम करेंगे नाइफ़ के ब्लॉक को अच्छी तरह क्लीन, ये देखें इसके पास से हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है क्योंकि इसको हम बिल्कुल जो है ना इग्नोर कर देते हैं। तो नाइफ़ तो हम अच्छी तरह क्लीन करके रख लेते हैं, लेकिन जो इसका ब्लॉक है ना वो इतना ज़्यादा कभी ग्रीसी हो जाता है, कभी बहुत ज़्यादा डस्टी सा हो जाता है। यहाँ फ़िलहाल जो है ना मुझे डर्टी सिर्फ नज़र आ रही है, ग्रीसी तो फ़िलहाल नहीं हुआ। तो मैं इसको जो है ना वो अब अच्छी तरह क्लीन कर लूँगी। मैंने इसमें से सारे जितने भी नाइफ़ थे वो सारे मैंने निकाल लिए हैं। तो ज़रा मैं आपको क्लोज़अप करके दिखाती हूँ, ये देखें। फिर आपने इसको जो है ना वो फ्लिप कर लेना है और इसको जो है ना अच्छी तरह आपने इस तरह हिला वगैरह लेना है कि अच्छी तरह जो है ना इसके जितने भी अगर कोई छोटा मोटा कुछ भी ज़रा वगैरह इसके अंदर हो ना ब्लॉक के अंदर तो वो निकल जाए। तो यहाँ जो था ना मेरा बिल्कुल क्लीन था। और ज़रा ये इसकी मैं आपको डस्ट दिखाती हूँ, ये देखें कितनी ज़्यादा डस्ट लगी हुई है। तो मैं आपको एक तरीका बताती हूँ इसको साफ़ करने का जो कि बेहद आसान है।
मैंने यहाँ लिया है ऑल पर्पस स्प्रे, आप चाहें तो वाटर से इसे क्लीन कर सकते हैं, विनेगर से क्लीन कर सकते हैं। तो विनेगर जो है ना आपने इसको डाइल्यूट करके तो फिर यूज़ करना है। यहाँ मैंने जो है ना पेपर टॉवल पे मैंने इसको हल्का सा मैंने स्प्रे कर लिया था और अब इसको मैंने ना सारी तरफ से अच्छी तरह जो है ना वो क्लीन कर लेना है ताकि जितनी भी डस्ट हो ना मैं उसको अच्छे तरीके से उतार पाऊँ। और ज़रा अब इसकी हालत देखें कितना साफ़ सुथरा हो चुका है। अगर आपका ब्लॉक नहीं ना साफ़ सुथरा, जब आप नाइफ़ रखेंगे ना तो थोड़ी बहुत जो है ना वो डस्ट लग के, या जब आप रखते हैं तो आपका ब्लॉक अगर शेक थोड़ा सा करता है तो फिर वो अंदर चला ही जाता है। और यहाँ मैंने इसके नाइफ़ जो थे ना सारे वापस इस अच्छी तरीके से लगा दिए हैं और अब इसकी ज़रा हालत देखें, देखने को भी अच्छा लग रहा है और साफ़ सुथरा भी हो चुका है। और अब हम चलते हैं इस कैबिनेट की तरफ। ये कैबिनेट है ना, इसकी काफ़ी ज़्यादा फ़िलहाल हालत ख़राब हुई हुई है क्योंकि हम चीज़ें ला ला के ना इसमें बस रख देते हैं और फिर हमें याद भूल जाता है और जब टाइम आता है किसी चीज़ को ढूंढने का तो वो हमें अक्सर जो है ना वो मिलती नहीं है। तो काफ़ी तो मैं पीती नहीं हूँ, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मैं जो है ना फेस मास्क बहुत ज़्यादा काफ़ी के पसंद करती हूँ, तो इसीलिए मैंने थोड़ी सी जो है ना वो काफ़ी ला के रखी हुई है। ये जो ब्रांड है ना ये इतनी गंदी है अचार की ब्रांड है ना कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई ऑयल वगैरह है, पता नहीं दुनिया जहान का क्या इन लोगों ने गंद इसके अंदर डाला हुआ है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे ना इतनी गंदी स्मेल आती है और इसका ऑयल तो मुझे समझ ही नहीं आता कि वो या अल्लाह वो इस लोगों ने क्या डाला हुआ है। सो ये तो मेरा जो है ना वो बिल्कुल वेस्ट ऑफ मनी था। मैंने ये अचार की जो है ना मैंने एक तो मैंने गाजर का अचार लिया था, एक मैंने आम का अचार लिया था, तो दोनों जो है ना वो बहरहाल मैंने बिल्कुल वेस्ट की हैं। यहाँ मैंने जो है ना cabinets में से सारी चीज़ें निकाल लेनी है और जितनी भी चीज़ें मैंने इसमें रखी हुई हैं ना तो उनकी जो है ना मैं अच्छी तरह अपडेट चेक कर लूँगी कि मेक श्योर कोई एक्सपायर ना हो। लेकिन सबसे पहले जो है ना वो मैं कैबिनेट को अच्छी तरह जो है ना वो क्लीन कर लूँगी। यहाँ मैंने एक ब्रश की मदद से इसको अच्छी तरह जितने भी ज़रे वगैरह थे या कोई स्पाइस वगैरह नीचे गिरी है ना तो मैंने उसको जो है ना वो अच्छी तरह निकाल लिया है। तो अब जो
स्पाइसेस है ना उनको मैं चेक करके तो मैं साथ साथ रख रही हूँ। ऑर्गेनाइज अच्छे तरीके से कर लेना है, जो आप ज़्यादा यूज़ करते हैं वो उनको आगे रख लें, जो थोड़ी उससे कम करते हैं वो पीछे रख लें। तो इसी हिसाब से जो है ना वो मैं अपनी सारी स्पाइसेस जो है ना उनको ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। तो यहाँ जो है ना मैंने अपना स्पाइस वाला बॉक्स जो था वो भी मैंने रख दिया। जो कड़ी पत्ता है ना वो हमेशा जो है ना वो अपने स्पाइस बॉक्स के पास ही रखती हूँ, क्योंकि वो मैं अपने ना मोस्टली मसालों में नहीं उनको ग्राइंड करती, क्योंकि वो इतना अच्छा जो है ना वो ग्राइंड नहीं होता। तो यहाँ जो मैं अपना ऑयल रखती हूँ ना, ऑयल के नीचे हमेशा जो है ना आपने कोई छोटी सी प्लेट या कुछ इवन आप कोई पेपर वगैरह रख के ना तो फिर उसको रखा करें, ताकि जो ऑयल है ना वो आपकी कैबिनेट के अंदर ना लगे। तो अब जो है ना ऊपर वाली उसको मैं अच्छी तरह क्लीन कर लूँगी। मैंने उसमें से भी सारे जो स्पाइसेस हैं ना वो मैंने निकाल लिए हैं। कि ये गोल लाल मिर्चें हैं ना तो मैं ये बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करती, कभी दाल में कर ली, कभी के तड़के में मैंने यूज़ कर ली।
कड़ी
तो मैं जो है ना इसको किसी चीज़ में डाल के नहीं रखती, वो जिस बैग में आते हैं तो उसी बैग में मैं जो है ना उसको अच्छी तरह बस बंद करके तो रख लेती हूँ। तो यहाँ ये जो है ना ये अच्छी तरह ये मेरी क्लीन हो चुकी हैं। यहाँ वो चीज़ें हैं जो मैं एवरीडे यूज़ करती हूँ। ये जो है ना यहाँ मेरी चाइनीज़ वगैरह की चीज़ें, जो भी मतलब मसाले वगैरह, ब्लैक पेपर, ये वो जो है ना वो मैं यहाँ रखती हूँ, क्योंकि ब्लैक पेपर जो है वो मैंने अपने स्पाइस बॉक्स में भी रखी है, तो इसकी मुझे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ जो है ना मैं इसको अच्छी तरह ऑर्गेनाइज़ कर लिया था। ये मेरी सारी रिफ़िल वाली चीज़ें हैं। तो जैसे मैंने कहा कि जो मैं बहुत कम यूज चीज़ें यूज़ करती हूँ ना वो मैं सबसे ऊपर रखती हूँ। और ज़रा ये मेरी फ्रिज की हालत देखें कितनी ख़राब ऊपर से हुई है, ये मुझे नहीं याद मैंने लास्ट टाइम कब क्लीन की थी। तो अब इंशाल्लाह इसको भी क्लीन करते हैं। सबसे पहले तो ये जो जितनी भी चीज़ें पड़ी हैं ना इनको रिमूव करूँगी। मोस्टली जो मेरे है ना यहाँ पेन वगैरह ही पड़े होते हैं, क्योंकि मैंने जो है ना वो पेन यूज़ करने होते हैं, और कुछ जो है ना वो मैंने पेन यहाँ छुपाए हुए हैं बच्चों के डर से। तो यहाँ ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा डर्टी है ऊपर से फ्रिज, तो इसको भी जो है ना मैं अब अच्छी तरह चमका लूँगी। मैंने यहाँ लिया है पावर डान। ये जो है ना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आपके पास ये पावर डान नहीं है ना तो आप लोगों को ये मस्ट बाय करना चाहिए। यहाँ मैं इसको अच्छी तरह जो है ना वो स्प्रे कर लूँगी, इससे जो है ना क्लीन करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। और इसको स्प्रे करने के बाद मैं इसे जो है ना तीन से पाँच मिनट के लिए जो है ना वो छोड़ दूँगी, ताकि ये अच्छी तरह जो है ना मैं आसानी से क्लीन कर पाऊँ। और ये देखें कितनी ज़्यादा इसकी हालत ख़राब है फ़िलहाल। तो यहाँ जो है ना मैंने इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था, फिर मैंने इसे हल्का सा जो है ना स्क्रब कर लिया। और मैं यहाँ जो स्क्रब है ना बिल्कुल हल्के हाथों से कर रही हूँ और बहुत आसानी से जो है ना ये डर्ट वगैरह उतर रही है। अगर मैं वो डान सोप ना ना यूज़ करती तो फिर जो थोड़ा सा मुझे मुश्किल होना था। तो यहाँ जो है ना मैं बिल्कुल सारी तरफ से जो है ना फ्रिज को अच्छी तरह स्क्रब कर रही हूँ, ताकि जितनी भी डर्ट वगैरह ना वो मैं उतार पाऊँ। तो यहाँ इसको अच्छी तरह स्क्रब करने के बाद मैंने इसको अब जो है ना गर्म कपड़े से मैंने इसको वाइप कर लेना है। ये जो वॉश क्लॉथ था ना मैंने इसको गर्म पानी में अच्छी तरह डिप करके फिर जो पानी था ना वो मैंने इसका वेस्ट कर दिया और फिर इसको अच्छी तरह जो है ना वाइप करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो रही है। सो यहाँ ये जो आपको इसके फ्रिज के एजेस से नज़र आ रहे हैं ना, मैं अब इसको जो है ना वो ब्रश की मदद से करूँगी, लेकिन बाकी जो सारा हिस्सा है ना वो मैंने वॉश क्लास से ही अच्छी तरह जो है ना मैंने वाइप कर लिया है, क्योंकि जो एजेस है ना उसमें थोड़े थोड़े ज़रे जो है ना वो अभी स्टक हुए हैं, तो वो निकालने जो है ना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। सो मैंने यहाँ जो है ना टूथब्रश ले लिया था और ये देखें ये भी मैं अच्छी तरह जो है ना इसको भी चमका लूँगी, क्योंकि कॉर्नर वगैरह जो है ना वो अक्सर रह ही जाते हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो मैं टूथब्रश यूज़ करती हूँ। टूथब्रश जो है ना वो बहुत काम की चीज़ है इवन किचन में भी। सो मैं जो है ना फिर ऑलवेज़ अपने किचन में जो है ना टूथब्रश मस्ट रखती हूँ। और ज़रा अब इसकी हालत देखें कितना साफ़ सुथरा और ऑर्गेनाइज सा हो गया है। हम क्या करते हैं, हम जो भी चीज़ आती है ना हाथ में ऊपर बस रख देते हैं, तो हमें याद भूल जाता है। यहाँ मैं अपने जो ड्रॉर्स हैं ना इनको अच्छी तरह ऑर्गेनाइज कर लूँगी।
ये जो ऑर्गेनाइज़र है ना ये मैंने लिया था अमेज़ान से। ये मुझे बहुत काम की चीज़ लगती है क्योंकि सारे जितने भी आपके पेपर वगैरह हैं ना वो एक ही जगह चले जाते हैं। और यहाँ मेरे कलौंजी के सीड जो है ना वो इसके ऊपर जो है ना फ़िलहाल थोड़े बहुत गिरे हैं, तो मैं इसको अच्छी तरह जो है ना वो क्लीन कर लूँगी। यहाँ मैंने जो है ना डिफरेंट डिफरेंट काइंड के पेपर जितने भी मुझे चाहिए होते हैं ना वो मैंने इसमें अच्छी तरह जो है ना वो ऑर्गेनाइज़ किए हैं, ताकि इसको निकालने में भी आसानी हो और जो चाहिए वो बड़े आराम सुकून से निकालो और इसको यूज़ कर लो। और ये जो मेथी सीड है ना ये सारा इधर उधर बिखरा पड़ा है, तो मैं इसको जो है ना अच्छी तरह क्लीन कर लूँगी। ये वो वाली स्पून है जो कि मेरे स्पाइस बॉक्स में थी, तो यहाँ जो है ना जितनी भी मैंने इसमें चीज़ें रखी हैं वो सब चीज़ें निकाल के इसको अच्छी तरह जो है ना वो मैंने क्लीन कर लेना है। और यहाँ इसको क्लीन करने के बाद मैंने सारी चीज़ें जो है ना वो अच्छी तरह ऑर्गेनाइज़ कर देनी है। सो ये जो क्लिप है ना ये मैं अपने किचन में मस्ट रखती हूँ ताकि अगर कोई मैं पैकेट वगैरह ओपन करूँ तो उसको अच्छी तरीके से मैं क्लोज़ कर पाऊँ। तो ये हो चुका है डन।
बस इसी तरह मैंने जितने भी हैं ना बाकी भी मैंने इनको अच्छी तरह जो है ना वो मैंने ऑर्गेनाइज़ कर लेने हैं। और ये जितनी इनकी हालत ख़राब है ना, मेरा तो दिल कर रहा है इनको फेंक दूँ, लेकिन मैंने फिर सोचा कि अगर मैं फेंक दूँगी नहीं भी रखूँगी तो फिर भी उनकी हालत ऐसे ही होनी है, क्योंकि ये हम जो है ना वो रोज़ यूज़ करते हैं। ये कभी बर्न हो जाता है, कभी इसको कोई चीज़ लग जाती है, तो उसकी वजह से जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा जो है ना गंदे देखने को लगते हैं। तो यहाँ इसी तरह मैंने इसको भी साफ़ कर लिया था अंदर से, फिर इसको अच्छी तरह जो है ना वो मैंने ऑर्गेनाइज़ कर लेना है। ये मेरा जो है ना न्यू सेट है, तो इसको जो है ना मैं थोड़ा सा छुपा के रखती हूँ, इंशाल्लाह इसे भी यूज़ करती हूँ, लेकिन फिर भी मैं जो अच्छी जिसकी ज़्यादा हालत है ना वो पीछे रखती हूँ, इनकी थोड़ी हालत ख़राब है तो इनको मैं आगे रखती हूँ, क्योंकि जैसे मैंने कहा मैं इनको रोज़ आलमोस्ट यूज़ करती हूँ। ये देखें कहीं से वो बर्न हुआ है, कहीं कुछ लगा हुआ है, तो इसको मैंने जो है ना यहाँ मैं अपना जो है ना रोलिंग पिन बस इसके अंदर रखती हूँ। और ये हो चुका है डन।
और अब मैं काउंटर टॉप को साफ़ करने जा रही हूँ। यहाँ मैंने एक एम्प्टी बाटल में मैंने डाला है विनेगर और साथ मैंने वाटर डाला है। आपने हमेशा जब भी विनेगर यूज़ करना है तो डाइल्यूट करके ही यूज़ करना है। तो यहाँ जो है ना मैं इसको अच्छी तरह अब स्प्रे कर लूँगी और फिर इसको मैंने वाइप कर लेना है। इससे आपके जो है ना काउंटर टॉप्स बहुत चमक के रहेंगे। और यहाँ जो घी है ना ये मेरा आ, मेरे बाथरूम के ऐसे हैं दूसरे
countertops, तो वो उनका छोटा सा पीस बचा हुआ था, तो मैंने जो है ना इसको प्लेसमेंट की तरह यूज़ कर लिया ताकि अगर घी का छोटा मोटा ज़रा कोई नीचे गिरे तो ये जो है ना वो मेरे काउंटर टॉप पे ना लगे। और ये मेरा कॉर्नर जो है ना वो रेडी हो चुका है, ये मेरा फेवरेट कॉर्नर है। और इसी तरह जो है ना मैं अपने सारे काउंटर टॉप्स जो है ना उनको अच्छी तरह क्लीन कर लूँगी। मैं यहाँ जो है ना कोई और स्प्रे नहीं यूज़ करती। तो यहाँ जो है ना मैं आप लोगों को अब दिखाती हूँ कि मैं अपने आलू, प्याज, स्वीट पोटैटोज़ कैसे ऑर्गेनाइज़ करती हूँ। मोस्टली तो ये जो है ना हम यूज़ करते हैं अपने फ्रूट्स वगैरह रखने के लिए, लेकिन मुझे किचन में ना थोड़े बहुत प्याज चाहिए होते हैं। आलू जो है ना वो हमेशा मैं अंदर रखती हूँ, क्योंकि अगर मैं पहले बाहर आलू रखती थी तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते थे। तो उसी वजह से मैंने जो है ना अपने आलू अब अंदर रखने मैंने स्टार्ट कर दिए हैं। तो मैंने जो एक जो है ना पेपर टॉवल नीचे बिछा लिया था, तो ताकि अगर आपके जो ज़रे नीचे गिरते हैं ना वो नीचे बिल्कुल ना गिरे। फिर मुझे नज़र आ गया पास्ता कि मैंने जो है ना इसको अभी तक फ़िलहाल रीफ़िल नहीं किया। तो यहाँ मैं पास्ता लेके आई थी, तो मैंने कहा चलो इसको भी डाल के अच्छी तरह जो है ना वो रख लेते हैं, क्योंकि ईद आ रही है तो ऑफ कोर्स पास्ता तो बनेगा, ये हो नहीं सकता कि पास्ता जो है ना वो ना बने।
आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ईद रिलेटेड कौन कौन सी वीडियो आप लोग देखना पसंद करेंगे, ताकि मैं वो उन चीज़ों पे काम कर पाऊँ। तो यहाँ मैंने अपनी दाल वगैरह सारी मैंने वो रखी हुई हैं।
तो
यहाँ मेरी इलायची, सौंफ, मतलब जो भी चीज़ें चाय वगैरह के लिए चाहिए ना तो वो मैंने रखी हुई हैं। तो अब इनको अच्छी तरह जो है ना मैंने ऑर्गेनाइज़ कर लिया है और अब हम चलते हैं दूसरी तरफ। यहाँ ये जो जितनी भी चीज़ें हैं ना ये मेरे लेके आए हैं डैड पाकिस्तान से। ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना ये आपको बड़ा हैप्पी कर देती हैं। मुझसे कोई पूछे कि आपको पाकिस्तान से क्या चाहिए, मैं तो कहती हूँ गर्म मसाले ले आओ, इलायचियाँ ले आओ। पता नहीं क्यों मुझे वहाँ का जो गर्म मसाला है ना उसमें से बहुत अच्छी खुशबू आती है। सो मैं ये जो मसाला है ना मैं इसको बिल्कुल ग्राइंड नहीं करूँगी, ये जो है ना मैं साबुत ही गरम मसाला रखती हूँ। तो मैंने यहाँ लिया है एक शीशे का मैंने जार लिया है, उसमें मैं थोड़ा सा जो है ना गरम मसाला डाल के रख लूँगी। जैसे मैंने कहा कि मैंने इसको बिल्कुल ग्राइंड नहीं करना। सो ये जो है ना मैं ये अपने चिकन वगैरह में या वैसे भी मैं पुलाव वगैरह बनाऊँ तो उसमें मैं यूज़ कर सकती हूँ। तो यहाँ ये हो चुका है डन। तो यहाँ ये हो नहीं सकता कि हम पाकिस्तानी हो तो हमारे घर में शान मसाले ना हो, ये तो इम्पॉसिबल है ना। आप जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें फिर भी आपके पास ना ढेर लगा होगा मसालों का। तो यहाँ मैंने इसको अच्छी तरह जो है ना मैं ऑर्गेनाइज ही मोस्टली करके रखती हूँ, तो यहाँ मुझे इसको जो है ना ऑर्गेनाइज करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं।
हाँ,
एक और चीज़, आपने अपने मसालों की जो है ना एक्सपायर डेट वो ज़रूर चेक करनी है, क्योंकि वरना तो आपको समझ नहीं आएगी, तो आप डाल लेंगे आपका वो फ्लेवर जो है ना वो अच्छा नहीं आएगा, फिर आपको समझ नहीं आएगी कि क्या कम था क्या ज़्यादा हो गया। तो इसीलिए जो है ना अपने मसाले हमेशा उनकी डेट चेक किया करें। और वैसे भी अब तो ईद आने वाली है तो हमने जितने भी मसाले हैं ना वो तो ऑफ कोर्स हमने यूज़ करने ही करने हैं, स्पेशली अचार मसाला हमारे घर में तो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है।
और
तो यहाँ मैं अपना स्टोव जो है ना उसको क्लीन कर लूँगी। अगर आपको इसकी डिटेल वीडियो चाहिए कि मैं इसको कैसे क्लीन करती हूँ तो मेरा जो है ना व्लॉग पिछले वाला देखिएगा।
क्योंकि आज फ़िलहाल
हाल जो मेरा जो है स्टोव इतना ज़्यादा गंदा नहीं है, तो मैंने यहाँ जो है ना ऑल पर्पस स्प्रे करके इसे तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था और फिर अब इसको जो है अच्छी तरह मैंने वाइप कर लेना है। यहाँ मैंने और भी
किसी किस्म की स्प्रे जो है ना वो बिल्कुल यूज़ नहीं की। मैंने हल्के हाथों से मैंने इसे स्क्रब कर लिया था क्योंकि कुछ जो है ना इधर उधर ज़रे लगे हुए थे जो वाइप करने से नहीं उतर रहे थे। जैसे मैंने हल्का सा स्क्रब किया तो वो सारे जो है ना ज़रे आसानी से उतर गए। तो आप लोग जो है ना वो मेरी वीडियो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, वो मैंने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया उस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप कि आप इसे अपने स्टोव को कैसे चमका सकते हैं।
और
यहाँ माशाल्लाह मेरा स्टोव हो चुका है डन। तो यहाँ जो है ना मैं अपना ऑयल वाला बर्तन जिसमें मैं चीज़ें फ्राई करती हूँ अब करते हैं उसको क्लीन। इसको क्लीन करना मस्ट होता है स्पेशली ईद के लिए या रेगुलर के लिए, क्योंकि मोस्टली जो हम लोग हैं ना हम इसको बिल्कुल कर देते हैं अवॉइड। यहाँ मैंने इसका ऑयल जो है ना वो मैंने निकाल लिया है। तो अब इसमें जितने भी छोटे मोटे ज़रे या बर्न हुआ ऑयल रह गया ना, मैंने ले लेना है एक पेपर टॉवल। उसकी मदद से मैंने इसको अच्छी तरह जो है ना मैंने वाइप कर लिया था ताकि ये जो है ना मेरे सिंक में ना आ जाए और मुझे ये लेटर ऑन प्रॉब्लम ना दे। यहाँ मैंने लिया है डांस सोप जो कि है मैजिक। इसको अच्छी तरह मैंने स्प्रे कर लिया था। स्प्रे करने के बाद मैंने इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देना है। और ज़रा अब इसकी हालत देखें, काफ़ी ज़्यादा जो है ना इसने अपना कलर चेंज कर लिया है क्योंकि इसकी ग्रीस जितनी भी थी वो अच्छे तरीके से उतर गई है। तो अब इसको मैं हल्के हाथों से जो है ना स्क्रब कर लूँगी और मैं इसे मोस्टली जो है ना वॉश करने के बाद मैं इसको धूप में रख देती हूँ ताकि ये अच्छी तरह जो है ना वो ड्राई हो जाए। तो यहाँ जो है ना मैं इसको अच्छे तरीके से जो है ना स्क्रब कर लूँगी ताकि जितनी भी ग्रीस लगी हुई है ना वो अच्छे तरीके से उतर जाए और इसमें एक चमक आ जाए, क्योंकि इसको चमकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इसको जो है ना वॉश नहीं करेंगे तो ये फिर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीसी होता जाएगा और फिर जो आपका बर्तन है ना वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। मैं जो अपने बर्तन है ना उनको नीचे से भी अच्छी तरह जो है ना वो क्लीन करती हूँ ताकि अगर बाहर कोई ऑयल वगैरह लगा हो तो उसको भी अच्छे तरीके से जो है ना उतार पाऊँ। तो यहाँ जो है ना मैंने ऊपर से नीचे से सारी जगह से इसको अच्छी तरह जो है ना वो मैंने क्लीन कर लिया है और अब इसको अच्छी तरह जो है ना मैंने रिंस कर लेना है। ये था आज का व्लॉग।
तो मैं इस व्लॉग को कंटिन्यू करूँगी अलीस, क्योंकि एक वीक तो लग ही जानी है सफाइयाँ करते करते। सो प्लीज़ अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इंशाल्लाह मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ नया पिजन। हाँ बाबा।